तो अब हमनों करने जारे derivatives का यह sum जो basically swaps पर है सो क्या है sum अबन quickly ज़रा sum देखते हैं, sum के अंदर क्या करना है तो उन्होंने बोला है TMC holding has, has उन्होंने बोला है portfolio of share of diversified companies at 400 crores 400 crore का national principle 400 crore का और enters into a swap agreement with nun bank or the terms that it will get 1.15% quarterly, तो तो सब time period quarterly मतलब 3 months और notion principle तो आपने हाला की लिखा हुआ है, in exchange of return on portfolio which is exactly tracking the sensex तो सर अब अगर आपने notice किया रहेगा तो TMC करके company है जो swap कर रही है non bank के साथ और वो swap के अंदर वो क्या होने वाला है सर, swap के अंदर उसको कुछ receive और कुछ payment होगा तो सर वो क्या pay करेगी और क्या receive करेगी company वो अपने को उन्होंने दिया हुआ है तो सर अगर आपने notice किया रहेगा तो company sensex का returns देने वाली है और बदले में 1.15% का fixed return लेने वाली है इसको सर हम लोग equity swap बोलते हैं जापे आपको सामने equity का return दे रहे हो या ले रहे हो और बदले में आप क्या कर रहे हो सर बदले में आपको fixed return ले रहे हो कभी कवर equity to equity भी swap हो सकता है जापे आप nifty का return दे रहे हो और बदले में sir आप US Dow Jones का return ले रहे हो ऐसा भी हो सकता है ऐसे करके भी आप swap ले सकते हो हाला कि सबका net settlement पर ही होना है ऐसे बहुत type के swap हो सकते है sir एक होता है plain vanilla swap plain vanilla swap मतब sir वो swap होता है जापे आप fix to floating करते हो तो ऐसे बहुत type के swaps होते है आप मेरे अगर YouTube चैनल पर जाओगे तो वापे आपको वीडियो देखेगा what is plain vanilla swap वापे मैरे विस्तार में swaps क्या है उनका history background क्या है और उसमे plain vanilla swap क्या होता है वो मैरे आपको वापे detail में बता हो तो आप मेरे चैनल पर जाके ये भी देख सकते हो अब sir आज आते हैं अपने सम पर जापे equity swap से जापे आप sensex का return देने वाले हो और बदले में fixed return मिलने वाला है इससे क्या फाइदा नुकसान होता है net off करके अपने को देखना है वह ही उन्होंने बोला है presently उन्होंने बोला है sensex is 21600 और बाद में उन्होंने आगे net payment ढूणने बोला है और each quarter पे sensex की detail दियो हुए तो हम लोग सबसे पहले sensex का return निकालेंगे तो sensex का जो उन्होंने pricing दिया है उसके हिसाब से returns आएगा और वो returns जो आएगा plus या minus वो percentage returns को कितने पे भरोगे जो भी returns रहेगा सर आप वो 400 क्रोड के हिसाब से 400 क्रोड के हिसाब से आपको return को multiply करके amount में निकालना पड़ेगा तो सर हम लोग कहाँ पर क्या करते हैं हम लोग यहाँ पर पहले returns निकालते हैं तो return कैसे निकाला जाते हैं सर P1 minus P0 upon P0 into 100 करते हैं तो सर आपन लोग करेंगे 21,860 minus 21,600 divided by 21,600 करूँगा into 100 करूँगा तो आपे मेरे को 1.2037 percentage return आता है ये 1.2037 को into आप 400 करोड करेंगे तो सर य year on year return निकालोगे तो फिर negative आता है into 400 फिर positive और फिर वापन से negative आता है into 400 यह amount याद रखना है यह amount आपको पे करना है क्योंकि आप sensex का return दे रहे हैं as a TMC company और सामने as non bank company से आपको क्या मिलेगा 1.1 कितना था sir 1.1 उन्होंने question में दिया था कितना था 1.15 percentage तो 1.15 percentage quarterly आपको व के लिए TMC के लिए सम कर रहे हो तो यहाप आपको 1.15 percentage receive होगा कितने पे sir 400 crore पे तो 1.15 percentage into 400 करोगे तो आपको 4.6 crore every quarterly fixed rate है जो receive होने वाला है तो sir क्या हो जाएगा कभी आपका gain कभी loss हो जाएगा net off पे होने वाला है तो sir यहापे आप pay करोगे और receive करोगे तो receive 4.6 करोगे पे pay 4.8 करना है तो यहापे नुकसान होगा फिर gain फिर loss और फिर gain होगा इसी साब से sir आप यह equity swap का answer यहापे present कर सकते हो very easy समय सिर्फ आपको swap पता होना चाहिए और जैसे मैं student को generally बताता हो swap is incomplete without the diagram तो आप diagram करोगे तो आपको पता चलेगा क्या होने वाला क्या नहीं, right? Thank you झाला क्या है